Praise Lord. आज हमारे लिए मनन का विषय संत मत्ती के सुसमाचार से है, अध्याय चौदह पद संख्या तेरह से लेकर। ईसा ये समाचार सुनकर वहां से हट गए और नाव पर चढ़कर एक निर्जन स्थान की ओर चल दिए। जब लोगों को इसका पता चला तो वे नगर नगर से निकलकर पैदल ही उनकी खोज में चल पड़े। नाव से उतरकर ईसा ने एक विशाल जनसमूह को देखा। उन्हें उन लोगों पर तरस आया और उन्होंने उनके रोगियों को अच्छा किया। संध्या होने पर शिष्य उनके पास आकर बोले, ये स्थान निर्जन है और दिन ढल चुका है। लोगों को विदा कीजिए जिससे वे गांवों में जाकर अपने लिए खाना खरीद ले। ईसा ने उत्तर दिया, उन्हें जाने की जरूरत नहीं, तुम लोग ही उन्हें खाना दे दो। इस पर शिष्यों ने कहा, पांच रोटियां और दो मछलियों के सिवा यहां हमारे पास कुछ नहीं है। ईसा ने कहा, उन्हें यहां मेरे पास ले आओ। ईसा ने लोगों को घास पर बैठा देने का आदेश देकर वे पांच रोटियां और दो मछलियां ले ली। उन्होंने ईश्वर की ओर आंखें उठाकर आशीष की प्रार्थना पढ़ी और रोटियों तोड़ तोड़ कर शिष्यों को दी और शिष्यों ने लोगों को। सबों ने खाया और खाकर तृप्त हो गए और बचे हुए टुकड़ों से बारह टोकरे भर गए। भोजन करने वालों में स्त्रियों और बच्चों के अतिरिक्त लगभग पांच हजार पुरुष थे। क्रिस्त में प्यारे भाई और बहनों, आज संत मत्ती के सुसमाचार में हमारे लिए चिर सुपरिचित रोटियों का चमत्कार हमने सुना। कलीसियाई जीवन में हम अक्सर ये रोटियों के चमत्कार के बारे में सुने हैं, मनन किए हैं। आज फिर से प्रभु वही पाठ हमारे मनन के लिए दिया है। प्यारे भाई और बहनों, प्रभु और उनके शिष्य काफी थक चुके थे और वो चाहा कि कुछ देर अकेले में विश्राम करे और विश्राम करने के लिए वे नाव में चढ़कर उस पार जाने लगे। जैसे लोगों को पता चला कि प्रभु कहाँ जाने वाले हैं, तो प्रभु के पहुंचने के पहले ही लोग वहां पहुंच जाते हैं। उसके बाद हम देख रहे हैं कि किस प्रकार प्रभु उन पर तरस खाकर वह चमत्कार वहां पर करते हैं। प्यारे भाई और बहनों, इन वचनों को पढ़ते समय दो बातें मेरे मन में जरूर गुजरा है जो मैं आप सबों के साथ साझा करना चाहूंगा। सर्वप्रथम प्रभु वहां पर अपने शिष्यों से पूछते हैं कि तुम्हारे पास में क्या है। अगर प्रभु पांच रोटी और दो मछलियों को पांच हजार या उससे ज्यादा लोगों के बीच बांट सकते हैं, तो हम पूर्ण विश्वास ये भी कर सकते हैं कि प्रभु वे पांच रोटी और दो मछलियों के सिवा भी लोगों को खिलाकर तृप्त कर सकते थे। इसके बावजूद भी प्रभु उनसे उनकी हिस्सेदारी मांगते हैं, पांच रोटी और दो मछलियां। प्यारे भाई और बहनों, मुझे यही लगता है कि यह हमारे देने का प्रतीक है कि हम प्रभु के लिए क्या दे सकते हैं, हम क्या देने के लिए तैयार होते हैं, प्रभु उस पर आशीष करते हैं। जब हम देने की जो मनोभाव रखते हैं, प्रभु उसको और आशीषित करते हैं। पांच रोटी और दो मछलियां शायद मुश्किल से दो पेट भर सकते थे, लेकिन जब वो दो पेट के लिए रखे गए वो पूंजी जब वे प्रभु के हाथ में देने के लिए तैयार हो जाते हैं या प्रभु के लिए देने तैयार हो जाते हैं कि प्रभु उस पर इस प्रकार आशीष करते हैं, वो पांच हजार पेट के लिए पर्याप्त हो जाता है। प्यारे भाई और बहनों, देने वालों को आशीष करने वाला ईश्वर के बारे में ये वचन हम सबको याद दिलाते हैं। और इसी के साथ साथ एक और बात मेरे मन में जब मैं इन वचनों को पढ़ रहा था गुजरा, वो समकालीन समय से जुड़ा है, आज के समय से जुड़ा है। आप में से शायद काफी लोग एक सप्ताह पहले वायनाड में हुए प्राकृतिक आपदा के बारे में सुना होगा। वहां पर एक भयंकर विनाशकारी लैंडस्लाइड हुआ जिसके वजह से तीन गांव पूरे के पूरे बह गए, सैकड़ों में लोग मारे गए, सैकड़ों में लोग अभी भी लापता है और वहां पर तकरीबन 600 घर मलबे में तब्दील हो गया या वहां से बिल्कुल उजड़ गए, वो रहने लायक जगह नहीं है। ये त्रासदी के बारे में और जीवन के क्षणभंगुरता के बारे में हमें याद दिलाते हैं। लेकिन आज के सुसमाचार से जुड़े कुछ बात वहां पर मुझे देखने को मिली, क्योंकि मैं इन दिनों में विशेष रूप से वायनाड से जुड़े खबरों को सुन रहा था, देख रहा था। प्यारे भाई और बहनों, जैसे इस आपदा के बारे में लोगों के कानों पर पड़ा, वहां पर हजारों की संख्या में वॉलंटियर्स पहुंचने लगे हैं और वहां के सारी स्थिति को संभालने की कोशिश करते हैं। जो त्रासदी वहां पर हुई है उसकी, उसका विर-, विवरण करना यहां से मेरे लिए मुमकिन नहीं है। उससे भी बहुत बड़ी त्रासदी वहां पर घटित हुई है। यह हमारे कंट्रोल में नहीं है। ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, इन सवालों का जवाब हमारे पास में नहीं है। लेकिन वहां पर जो एक अच्छी बात देखने को मिली, मैं अवश्य आप सबों के साथ में साझा करना चाहूंगा। हजारों की संख्या में वहां पर वॉलंटियर्स पहुंच चुके हैं, जिनके लिए कुछ भी जिनके पास में नहीं था, क्योंकि सब कुछ लैंडस्लाइड में तबाह हो गए थे। उनके सिवाय जो कपड़े भी पहन रहे थे उसके सिवा बाकी सब कुछ बह गए थे। इसके बावजूद भी एक दिन के अंदर मैं वहां पर देख रहा था, वहां पर ऐसे संसाधन वहां जुटाए गए थे, तो सरकार को ये कहना पड़ा कि आगे से यहां पर कोई चीज भेजने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सब कुछ पर्याप्त मात्रा में वहां पर पहुंच चुके हैं। यहां तक कि वहां के सभी लोगों को मोबाइल तक बांटा गया। लोगों के प्रति संवेदना इसको कहते हैं। यहां पर मैं वो रोटियों का चमत्कार देख रहा हूं। पांच रोटी और दो मछली जब दो पेट के लिए पर्याप्त था, वो व्यक्ति वो पांच रोटी और दो मछली प्रभु के हा-, जब हाथों में देने तैयार हो जाते हैं, वो प-, पांच हजार से ज्यादा लोगों के लिए पर्याप्त हो जाता है। तो उसी तरह जब मैं जब मेरे भाई का, मेरी बहन का पीड़ा को समझता हूं, संवेदना व्यक्त करता हूं, वहां तक मेरी सीमा नहीं है। मैं उनके लिए कुछ करने के लिए जब निकल पड़ता हूं, मेरे जैसे अनेक लोग जब जुड़ जाते हैं, बड़ी से बड़ी त्रासदी को भी हम आसानी से झेल सकते हैं। वहां पर जिस तरह से अनेक संस्थाओं के वॉलंटियर्स ने जो कार्य किया है, प्यारे भाई और बहनों, देखने लायक है।
जब वेदना में टूटे हुए दिल के साथ में सब कुछ तर बर्बाद हुए लोगों के बीच ये लोग दिन रात डटे हुए कार्य जब करने देखते हैं, प्यारे भाई और बहनों, पूर्ण विश्वास के साथ मैं कहना चाहूंगा, इंसानियत आज भी जिंदा है और इंसान के लिए शायद इंसान ही काफी है। जब हम दूजों का दुख समझते हैं, दर्द समझते हैं, उसके लिए हम जब कुछ कार्य करने के लिए आगे बढ़ते हैं, मैं कहना चाहता हूं कि वहां पर इंसानियत जिंदा है, इंसान जिंदा है और इंसान के लिए इंसान काफी है। प्यारे भाई और बहनों, रोटियों का चमत्कार बांटने का चमत्कार है। प्यारे भाई और बहनों, आप भी जब जरूरतमंद लोगों के बीच से गुजरते हैं, बांटने के लिए हमेशा आगे आ जाएं। आमीन।